हेलो फ्रेंड्स आपस बीकस वबागत है मरी यूट्यूब चैनल इस सुड़ेंट एलाइट में ऐसे से जीडी के लिए यह हमारा हिंदी का मॉक टेस्ट नमबर थ्री है जिसमें टोटल 25 कोशन्स करने वाले हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक क कुछ लोग सोच रहेंगे आपस नमबर बी लेकिन यह गलत है सही जब भजाएगा आपस नमबर डी देखिए अगर यहाँ पर रहता ओ ई उ या फिर री ताप उसे टिक कर सकते थे लेकिन यह आपसर में नहीं है यह जो है वो यह हरसुधवनिया है ओ ई उ और री इनके है आपको बताना कि कौन सा जौ सब्द है वो तत्सम यह भाते हैं जो सब्द संस्क्रिट से जी ओंटीयूंप एबिस्तिव इस्तम किये जाite है उन्हें वहीं अगर मात करें प्राकृत तो ऐसे सब्द जो अस्कृत और प्राकिर्त से विक्रेथ होकर यानि कि चेंज होकर हिंदी में आये हैं उनहें तत्भाससब्द कहते हैं तो आपको बताना है कि कौन सा जो सब्द है वो तत्सम्-सब्द है तो इसका सही जब हो जाएगा option number D, विश्मय विश्मय जो हो वो तत्सम सब्द है और विश्मय का अर्थ होता है आज चारे अगला प्रस्ण देखते हैं अखरोट सब्द का तत्सम रूप है आपको बताना है कि यहाँ पर जो सब्द लिखा गया है अखरोट इसका तत्सम रूप क्या है तो इसका सही जब हो जाएगा option number B, अक्छोट अखरोट जो है वो तत्दभव सब्द है और इसका तत्सम होगा अक्छोट अगला प्रस्ण देखते है विश्मय सब्द का परेवाची है आपको बताना है कि विश्मय सब्द का परेवाची क्या होगा सही जब हो जाएगा option number B, पादप विश्मय का परेवाची हो जाएगा पादप और विश्मय के अन्य परेवाची की बात करें तो वो जाएगा तरू, द्रूम, विटप, अगम, पेर, गाच, इत्यादी जबकि जो यहाँ पर प्रसून लिखा गया है प्रसून जहें वो फूल का परेवाची है या फिर बोल सकते हैं कि फूल प्रसून का मतलब होता है फूल और यहाँ पर जो किंकर लिखा गया है तो किंकर का मतलब होता है दास और हेम का मतलब होता है सोना अगला प्रसून देखते हैं कमल सब्द का परेवाची है आपको बताना है कि कमल सब्द का परेवाची क्या होगा तो इसका सही जब हो जाएगा option number A तामरस कमल का पड़ेवाची हो जाएगा तामरस यहाँ पर जो रसाल लिखा गया है तो रसाल का मतलब होता है आम और जबकि हम बात करें अम्बू का तो अम्बू जो है वो जल का पड़ेवाची है अगला प्रस्ण देखते है श्री गनेस सब्द का विलोम है आपको बताना है कि श्री गनेस सब्द का विलोम क्या होगा तो इसका सही जब हो जाएगा option number B इती स्री श्री गनेस सब्द का विलोम हो जाएगा इती स्री अगला प्रस्ण देखते हैं शंकीर्ण का विलोम है आपको बताना है कि शंकीर्ण जो सब्द है इसका विलोम क्या होगा सहीज़ वो जाएगा option number d विस्तिर्ण देखे संकीर्ण का विलोम विस्तिर्ण होता है जबकि अगर हम बात करें संछेप का तो संचेव का विलोम विस्तार एवाम विकेर्ण का विलोम आकेर्ण है अगला प्रस देखते हैं जिसका उपचार ना हो सके के लिए एक सब्द है आपको बताना है कि जिसका उपचार ना हो सके इसके लिए एक सब्द हम लोग क्या लेख सकते हैं चार उप्सन आपके सामने दिये गए हैं बताना है कि इसका सही जवाब क्या होगा सही जवाब होजाए का उप्सन वर B असाध है जिसका उप्चार ना हो सके के लिए एक सब्द है असाध है अगला प्रस्न देखते हैं वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांस के लिए एक सब्द है वीर पुत्र को जन्म देने वाली के लिए एक सब्द क्या होगा तो इसका सही जवाब होजाए का उप्सन नमबर C वीर पुत्र को जन्म देने वाली वाक्यांस के लिए एक सब्द होगा वीर प्रसू, वीर इस्त्री के लिए एक सब्द है वीरांगना, पुत्र को जर्म देने वाली के लिए एक सब्द है पुत्रवती और वीर बहु के लिए एक सब्द है बीर बहुरी अगला प्रसुन देखते हैं कौन सा वाक्य सुद्ध है आपको बताना है कि यहांपर कौन सा जो वाक्य है वो सुद्ध लिखा गया है स्पार लिखाई का option number d वाक्य कितना सुन्दर दृष्ष्व का वर्णन किया जा रहा है जो कि विश्में बोधक है अता option number जो यहांपर d है वो सही है अगला प्रस्ण देखते हैं निमलिखित वाक्यों में से सुद्ध वाक्य है आपको बताना है कि कौन सा जो वाक्य है वो सुद्ध लिखा गया है सही जब जाएगा ओप्सन नमर ए यहां गन्ने का ताजा रस बिखता है दिये गए विकल्प में से विकल्प एक यहां गन्ने का ताजा रस बिखता है यह जो वाक्य है यह बिल्कुल सुद्ध लिखा गया है बाकी जो तीन है वो असुद्ध है अगला प्रस्ण देखते है आयूसमान का इस्तिरलिंग है आपको बताना है कि आयूसमान जो सब्ध लिखा गया है यहां पर उसका इस्तिरलिंग क्या है सहीजर बो जाएगा optional B आयूसमती आयूसमान का इस्तिरलिंग हो जाएगा आयूसमती अगला प्रस्ण देखते हैं निमलीखित में से कौनसा सब्द स्तिरलिंग है? आपको बताना है कि कौन जो सब्द लिखा गया है वो स्तिरलिंग सब्द है तो इसका सही भग जाएगा option number C मिर्तियो अगला प्रसें देखते हैं मैंने कुट्टे से डर कर भागा इस वाक्य में कौन सा कारक है? सही जब जगा option number C अपादान देखे जहाँ पर अलग होने तुलना होने यत्वा डर होने की बात की जारी हो वहाँ पर अपादान कारक होता है अता यहाँ पर सही जब जगा option number C अगला प्रस्द देखते हैं कौन सा वाक्य संबंध कारक का है? आपको बताना है कि कौन सा जो वाक्य हो संबंध कारक का है? यहाँ पर चार वाक्य लिखे गए हैं कौन सा जब वो संबंध कारक का वाक्य है? सही जब जगा option number C मेरी किताब खो गई देखिए यहाँ पर मेरी का प्रयोग संबंध कारक दर्शारा है यहाँ पर बता रहा है कि मेरी किताब अगला प्रस्म देखते हैं सर्वनाम के कितने भेद माने जाते हैं आपको बताना है कि सर्वनाम के कितने भेद माने जाते हैं चार उप्सन आपके सामने दिये गये हैं। सही जब भजाएगा उप्सन नंबर डी छे। सर्वनाम के छे भेद हैं पुरुस वाचक सर्वनाम, नीज वाचक सर्वनाम, निश्चय वाचक सर्वनाम, संबंद वाचक सर्वनाम तथा प्रस्ण वाचक सर्वनाम अगला प्रसंद देखते हैं तुमने ठीक ही सुना है इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तुमने ठीक ही सुना है इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है अगला प्रसंद देखते हैं निमलिकित में से कौन सा सब्द विसेशन है आपको बताना है कि कौन सा जो सब्द है वो विसेशन है सईज़ब जगा औपसर मरे बनारसी देखिए बनारसी आप इससे कपरे की विसेशन बता सकते हैं कि यह जो जैसे सारी होती है बनारसी सारी या फिर किसी पूरुस का भी विसेशन बता सकते हैं कि यह जो पूरुस है वो बनारसी है यानि बनारस का है तो ये जो है वो वी सेशन है अगला प्रस्ण देखते है शकर्मक क्रिया कौन सी है चार अप्सन दिये गए हैं बताना है कौन सा जो है वो शकर्मक क्रिया है सही जब होज़ा का अप्सन नमरे लिखना लिखना सकर्मक क्रिया है क्योंकि लिखने का कर्म लिखने का यहां पर फल कर्म पर पर रहा है अगला प्रस्ण देखते हैं प्रबल में कौन सा उपसर्ग है आपको बताना है कि प्रबल जो सब्द लिखा गया है इसमें कौन सा उपसर्ग है सही जब फुज़य का आपसर में भी प्र सन्यास में कौन सा उपसर्ग है अगला प्रसन देखते हैं उच्चारन सब्द में उपसर्ग है आपको बताना है उच्चारन सब्द में कौन सा उपसर्ग है सहीज़ वजय का option number C उत उत्चारन का संदी वीशर दुज़ेगा उत्च जोर चारन होता है अता उत्चारन में यहाँ पर उत्च उपसर्ग है अगला प्रसंद देखते हैं इती जोर आदी इत्यादी में कौन सी संदी है आपको बताना है इती जोर आदी इत्यादी होता है इसमें कौन सी संदी है चार उपसरन आपके सामने दिये गए हैं बताना है किसका सही जवाब क्या होगा सही जवाब होजागा option number A यहाँ संदी इसमें E और A E और A यह मिलकर यहाँ पर यहाँ हो जाता है अगला प्रस देखते है सदेव सब्द में कौन सी संदी है आपको बताना है सदेव जो सब्द लिखा गया है इसमें कौन सी संदी है सही जवाब होजागा option number C ब्रिधी संदी सदा जोर एव सदेव का संदी विशेद हो जाएगा सदा जोर एव सदेव इसमें ब्रिधी संदी है अगला प्रस देखते है निवन में द्विगु समास का उदारन कौन सा है आपको बतान है कि इसमें द्विगु समास का उदारन कौन सा है स्वाइज़ बजय का ओप्सन नमबर ए नौरत्न नौरत्न में प्रतम पद संख्या वाचक यह अंतिम पद संग्या है जिसका अर्थ नौरत्न का समाहार अता यहाँ पर द्विगु समास है अगला प्रस देखते है गुनहीन में कौन सा समास है आपको बताना है कि गुनहीन जो सब्द लिखा गया है इसमें कौन सा समास है गुनहीन का अगर हम समास विग्रा करेंगा तो होगा गुन से हीन इसमें करन कारक का पर्योग किया गया है अता करन तत्थ पुरुस इसलिए इसका सही जब होज़ाएगा आप्शनर भी तत्थ पुरुस समास तो ये थे हमारे 25 कोशन्स उमीदे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा कमेंट करके जरूर बताएं कि 25 में से आपके कितने कोशन्स सही हुए थैंक्यू फर वाचिंग जहेंद